बारिश का मौसम हमारे बालों के लिए अक्सर मुश्किलें पैदा कर देता है। बारिश के मौसम में बालों में अनावश्यक मतलब कि अनचाही नमी पैदा कर देता है और नतीजा सिर में खुजली होना, बालों का झड़ना जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है हमें। बालों को बारिश की नमी से कैसे बचाए, यही आज वीडियो में हम जानने वाले हैं। सूखे बाल रखें। अगर आप बारिश में अपने बालों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो उन्हें सूखा रखना ज़रूरी है। बालों को धोने के बाद उसे अच्छे से सूखने दे। गीले बालों को बांधने से बालों में नमी बनी रहेगी। मौजूदा माहौल यानी कि बारिश के मौसम में अगर बालों को गीला छोड़ दिया जाए तो इससे स्कैल्प में खुजली हो सकती है, फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है। यदि आपने अपने बाल धोए हैं और बाहर जाने की जल्दी है तो आप कभी-कभी हेयर ड्रायर का उपयोग कर सकते हैं। बारिश में गीले बालों को अच्छे से धोए। हम आमतौर पर बारिश में गीले बालों को तौलिए से सुखाते हैं, लेकिन इसे साफ पानी से धोना जरूरी है। बारिश का पानी का पीएच 5.6 होता है, इसे एसिड माना जाता है। अगर यह पानी बालों में रह जाए तो बालों की क्वालिटी खराब कर सकता है। इसके अलावा अपने स्कैल्प से जुड़े अन्य रोग भी हो सकते हैं। इसीलिए अगर बारिश में बाल भीग जाते हैं तो उन्हें साफ पानी से धोकर जल्द से जल्द सुखा ले। बालों में शैम्पू करते वक्त रखे ध्यान। बारिश में नमी वाला मौसम होता है और बालों को अच्छी तरह से पूर्व कंडीशनिंग किया जाना चाहिए, मतलब कि प्री कंडीशनिंग करना चाहिए। शैम्पू करने से 15 मिनट पहले बालों में तेल लगाना न भूले। यह बालों को थोड़ा चिकना बनाता है, जिससे बाल कम पानी सोखते हैं। यह स्कैल्प की समस्याओं से भी बचाता है। सही तरह की कंघी का इस्तेमाल करें। हमारे गीले बाल सबसे ज्यादा नाजुक होते हैं। गीले बालों में गलती से भी छोटे दांतों वाली कंघी को न मोड़े, लेकिन न लगाए। यह आपके बालों में उलझन पैदा कर सकता है। चौड़े दांतों वाली कंघी का इस्तेमाल करने से यह समस्या नहीं होगी और बालों का उलझाव भी जल्दी से दूर हो जाएगा। चौड़े दांतों के इस्तेमाल से फंगल इन्फेक्शन जैसी समस्या भी नहीं होती है। बालों के लिए डाइट। हमारी त्वचा और बाल हमारे खान-पान का आईना होते हैं। अगर आप अच्छी त्वचा और बाल चाहते हैं तो आपको अपने खान-पान पर विशेष ध्यान देना होगा। monsoon में प्रोटीन युक्त आहार आपके बालों को स्वस्थ रखेगा। खाने में ड्राई फ्रूट, हरी सब्जी और फ्रूट का सेवन करना चाहिए। यह स्वस्थ आहार बालों के विकास में भी मदद करेगा।